अमारी जिन्दीगी में भी आम आपनी की तरह मुश्किल आती है कभी-कभी ऐसे क्राइम करने पर मजबूर हो जाते हैं ताकि अपने परिवार के लिए कुछ छोड़ कर जा सके हम तो बस आम लोग हैं आपकी तरह शायद बहार के लोगों के लिए दोस्तों दोबारा से IMDB दर्शोंकों की लिए टॉप 10 फिल्मों की सिर्ष तक हर चीज की जानकारी आप लोगों को हिसले मिल जाती है और इसलिए हम लाए हैं आपके लिए वो 10 फिल्में जो IMDB रेटिंग के हिसाब से नंबर 1 से लेकर नंबर 10 तक है खास बत यह कि इस लिस्ट में IMDB के टॉप 10 लिस्ट में इस बार Bollywood की 5 फिल्में शामिल है वैसे तो पिछले कई बार से साउट की फिल्मों ने टॉप पर अपनी जगा बना रखी थी लेकिन साल के खत्म होते होते फाइनली Bollywood कमबैक कर गया है वाइए देखते हैं कि टॉप पर वो कौन से फिल्म है जिसका फैंस बहुत ही बेसबरे सिंतजार कर रहे है नमबर वन पे है पहले कार्तिकारेन की फिल्म Freddy जो की दो दिसम्बर को रिलीज हो रही है ये फिल्म रिलीज होगी Disney प्लास हो स्टार पर इस फिल्म में कार्तिकारेन एक अलग होतार में नजर आएंगे हाला कि है तो वो dentist है लेकिन जिस तरह से उनका behavior है ऐसा लग रहा है कि वो फिल्म में psycho का role play करते हैं नसर आने वाले हैं दूसरे नमबर पे हैं अजे दिवगन की फिल्म द्रिक्षम 2 जो अभी हाल में 18 नॉवंबर को release हुई है फिल्म बॉक्स ओफिस पर अच्छी कमाई कर रही है इस फिल्म की सबसे खास बात यह है कि लोगों को ending और climax बहुत पसंद आया साथ ही अक्षे करना इस बात चाग गए हैं इस फिल्म को करने के बाद से तीसरे फिल्म की बात करें तो वो है वरुन्द होँन की फिल्म भेडिया जो कि 25 नॉवंबर को release होने वाली है अलागि दोस्तों देखा जा तो वरुन्द होँन की यह पहले फिल्म है जो आयम डिबी लिस्ट में तीसरे नंबर पर शामिल हुई है क्योंकि इतने excitingly wait वरुन्द होँन की किसी भी फिल्म का लोगों ने नहीं किया होगा अब बात करते है नंबर फोर की तो वो है विवेक ओपरोय और सुनिल शेटी की सिरीज धारावी बैंक चौते नंबर पे है और ये रिलीज होने वाली है 14 नवंबर को इसके अलावा दिखा जाए तो काजूल की सलाम वैंकी जो की है पाचवे नंबर पे और ये फिल्म रिलीज होने वाली है 9 दिसम्बर को खास बात इस फिल्म की बात करें तो इस फिल्म में आमिर खान कैमियो रोल करते नजर आएंगे मतलब कह सकते हैं कि ये उनकी आखरी फिल्म होने वाली है क्योंकि इसके बाद वो काफी लंबे ब्रेक पे जाने वाले है मतलब अब वो फिल्में सिर्फ प्रोड्यूस करेंगे नजर नहीं आएंगे फिल्मों में तो ओवर आल दिसम्बर में तो आएंडिबी की लिस्ट में टॉफ फाइफ पर तो बॉल्वुट की फिल्में साई है लेकिन अब बात करें लिस्ट में नंबर सिक्स की तो वो है सुधी पोश्रिया शरन की फिल्म कब जा जो कि 22 दिसम्बर को रिलीज होने वाली है साथवे नंबर पर तमिल फिल्म लाटी है जो कि 22 दिसम्बर को OTT प्लाटफॉर्म पर स्ट्रीम होगी वहीं आटवे नंबर पर रितिस देश्मुक और जैने लिए डिसोजा स्टारर मिस्टर ममी जो की ओल्रेडी 18 नंबर को रिलीज हो चुकी है बहुत अलग कॉंसेट्ट पर बनाए ज़ी फिल्म है लेकिन बॉक्स ओफिस पर लोगों को पसंद नहीं आ रही नेक्स्ट फिल्म की बात करें नंबर पर तेलगो फिल्म आहा ना पहलनता और नंबर टेन हिट दिस सेकंड केस जो की रिलीज होगी दो दिसम्बर को वेल इनमें से आप किस फिल्म के लिए ज़्यादा एक्साइटीड है और क्या लगदा है कि वरुन दोवन की फिल्म जो तीसरे नंबर पर कबजा जमा कर बैटी है इसका कुछ फाइदा होने वाला है बॉक्स ओफिस पर हाई एना या अपना रिव्यू भी ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करें थैंक्यू सो मच देखते रहें बॉक्डाडू स्टूडियो